Question number 3 है, in given figure, angle PQR is equal to angle PRQ, then prove that angle PQS is equal to angle PRT, तो सबसे पहले हम इसकी figure draw कर लेते हैं, यह है एक straight line ST, और यह है एक triangle PQR, और जैसा कि इसमें दिया गया है, angle PQR is equal to angle PRQ, यह है angle PQR और यह है angle PRQ, यह है आपस में बराबर है, और हमको prove करना है कि angle PQS is equal to angle PRT, यह है angle PQS और यह है angle PRT, यह है आपस में बराबर होंगे, यह हमें प्रूब करना है बहुत ही आसान है चलिए इसको solve कर लेते हैं जैसा कि आप देख सकते हैं कि एंगिल PQS और एंगिल PQR linear pair angles हैं एंगिल PQS और एंगिल PQR linear pair angles हैं तो उस तरह से एंगिल PQS प्लस एंगिल PQR is equal to 180 degree यह हो जाएगी equation 1 उसी तरह के से आप देख सकते हैं कि एंगिल PQRQ और एंगिल PRT यह भी linear pair angles हैं एंगिल PRQ और एंगिल PRT यह दोनों भी linear pair angles हैं तो इस वज़े से एंगिल PRQ प्लस एंगिल PRT is equal to 180 degree यह हो जाएगी equation 2 अब दोस्तों आप देख सकते हैं कि equation 1 is equal to equation 2 और equation 1 क्या है equation 1 है PQS प्लस PQR तो यहाँ पर हम लिख लेंगे एंगिल PQS प्लस एंगिल PQR is equal to equation 2 equation 2 क्या है एंगिल PRQ प्लस एंगिल PRT left hand side हम वैसे ही उतार लेंगे आप देखिए एंगिल PRQ है PRQ की जगे पे हम लिख देंगे PQR एंगिल PRQ की जगे पे हम यहाँ पर PQR लिख देंगे लेकिन ऐसा हम क्यों लिख देंगे क्योंकि हमको दिया गया है कि एंगिल PQR is equal to PRQ तो यह दोनों आपस में बराबर है तो हमने PRQ की जगे पे यहाँ पर लिख दिया एंगिल PQR प्लस PRT हम वैसे ही उतार लेंगे यहाँ पर PQR PQR आपस में कड जाएगा और बचेगा केवल एंगिल PQS is equal to एंगिल PRT यही हमको प्रूफ करना था यह हमारा यहाँ पर प्रूफ हो गया और यहीं हमारा answer हो गया